इंडोर स्पोर्ट्स की बात आती है तो पूल एक ऐसा स्पोर्ट है जो आजखिल के यूथ को अट्रेक्ट करता है तो इसी अट्रेक्शन को देखते हुए चंडिगड में और्गिनाइज करवाया गया पूल टूनामेंट जहां अलग-अलग स्टेट से आए प्लेयर्स ने पाडिस्पेट किया यहां एक ऐसे प्लेयर भी मौजूद थे जिनकी एज तो बहुत कम थी लेकिन इनका एक्सपिरेंस शायद बाकी सभी कंटेस्टेंस से ज़ादा है यह टूनामेंट स्रिफ यहीं खतम नहीं होता बलकि इस टूनामेंट को नेशनल लेवल पर ले जाने की कोशिश की जा रही है हम इसे नेशनल लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो अब नेक्स मन्त में हम देली चंदिगाड गुडगाउं तीनों जगे करेंगे और फिर एवरी कॉर्टर मतलब हर तीन महीने बाद हम तीनों जगे के विनर्स लास्ट थ्री मन्स के एक जगे बुलाएंगे और उनके मैच होंगे और साल कंप्लीट होने के बाद हर जगे के विनर्स जो हैं बारा महीने के वो सब एक जगे खटे होंगे और एक मेगा ट्रॉफी के लिए they will fight which will become a running shield तो एक running shield हम start करेंगे जो हर साल change होती रहेगी चंडिगड के इस टुनामेट में 64 participants पार्ट लेकर साथ राउंड से एक दूसरे को नॉक आउट कर next level पर जाएंगे There is a bracket of 64, तो 64 players खेल रहे हैं There will be 7th round, 7th round is the final नॉक आउट basis पे 1st और 2nd round वो best of 3 हैं उसके बाद के सारे round best of 5 हैं और last जो final होगा वो race to 5 है तो टोटल 9 frames खेले जा सकते हैं टुनामेंट के winners को encourage करने के लिए इन्हें different different prizes भी दिये जाएंगे जो first prize है वो 50,000 रुपीज है second prize 30,000 है और third prize 10,000 रुपीज है सो ये टुनामेंट तो काफी excited रहा जहां players अलग-अलग जगा से आप पहुंचे और साथ ही इन्होंने सबको अपनी काबिलियत भी दिखाई entertainment desk से पृती सिंग, day night news चंडिगर खाबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हबरों के साथ बने रहें राद दिन